नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल हेल्थ टेक पे फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे बूटा प्राक्सिवान कैपसूल के बारे में इस कैपसूल का क्या काम है इसके क्या साइड एफेक्ट हैं पूरी जानकारी देंगे फ्रेंट्स किप्रिया वीडियो को पूरी देखें इससे पहले फ्रेंट्स बता दें कि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में वेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे तो फ्रेंट्स दुरू करते हैं आज का ये वीडियो फ्रेंट्स बूटा अप्राक्सिवान कैप्सूल जो की इस्ट अफ्रिकन ओवर सीज कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और फ्रेंट्स इसके मार्केट प्राइज की बात कर लें तो ये 55 रुपे में 10 कैप्सूल मिल जाता है 10 कैप्सूल का ये एक इस्ट्री पाता है और friends बात कर लेते हैं इसके content के बारे में तो इसमें diclofenic potassium और piracetamal होता है जिसमें की diclofenic potassium 50 mg और piracetamal 325 mg होता है और friends बात कर लेते हैं इसके usage के बारे में इसका कहां पे use होता है तो friends इसका use जोडों का दर्द, हड्डियों में, दर्द, मानस्पेशियों के दर्द, माहिलाओं के पिरेड में होने वाले दर्द, सर दर्द, माईग्रेन में होने वाला दर्द, और पीठ दर्द, कमर दर्द, इन सब के इलाज में किया जाता है इसके लावा प्रेंट्स ये पेट दर्द में भी अच्छा काम करता है तो प्रेंट्स बात कर लेते हैं इसके डोजेज के बारे में तो इस कैपसूल को एक एडल्ट ब्यक्ति सुबह और साम ले सकते हैं भोजन करने के बाद या अपने डाक्टर के परामर्स के अंसार प्रेंट्स इस टेबलेट को लेने से पहले अपने डाक्टर से राय जरूर ले लेनी चाहिए क्योंकि प्रेंट्स इस टेबलेट के कुछ साइड इफेक्ट भी हैं आईए प्रेंट्स बात कर लेते हैं इस टेबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में तो प्रेंट्स इस टेबलेट के साइड इफेक्ट जैसे पेट में गैस बनना, जी मचलाना, शरीर पे दाने निकलना, इलर्जी, कब जो होना, मुह सुकना ये सब इसके side effect हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं तो फ्रेंट्स इस टेबलेट को लेने से पहले अमने चिकिच सक्षे परामर्स जरूर ले लें ये capsule आपको हर एक मेट का लिश्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है तो फ्रेंट्स ये थी हमारी आज की जानकारी बुटा प्राक्सिवान कैपसूल के बारे में वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताएं अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें तो फ्रेंट्स मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नए जानकारी के साथ